नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Sunil Chaudhary. I am a digital coach and founder of Just Bazaar और आप सभी को डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूँ। मेरा लक्ष्य है दस लाख लोगों को डिजिटल मार्केटिंग सिखाकर भारत देश को डिजिटल मार्केटिंग की कैपिटल बनाना और आपको बहुत सारे तरीके सिखाना पैसे कमाने के। बट इन सब बातों में एक बहुत बड़ी दिक्कत आती है कि हम प्लान तो कर लेते हैं, ये करना है, वो करना है, ये करना है, बट हम किसी एक शेड्यूल को स्टिक नहीं कर पाते। मतलब कल मुझे कोई काम करना है आठ बजे, तो मैं उस आठ बजे उस काम को नहीं कर पाता हूँ। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ज़्यादातर लोग अपने जीवन में timetable नहीं बनाते। तो what is the problem, right? Do you find yourself constantly running out of time? मतलब मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत बिजी रहता हूँ, मेरी तो लगी पड़ी है, मैं तो आठ दस घंटे नौकरी करता हूँ, आने जाने में रास्ते में बहुत टाइम लग जाता है, मैं तो दिन भर शोरूम पर रहता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। बहुत बड़ी समस्या है, टाइम नहीं है। तो आप अकेले नहीं हैं इस दुनिया में ऐसे जिनके पास टाइम नहीं है। बहुत सारे, बल्कि ज़्यादातर लोग इस दुनिया में ऐसे हैं जो समय के साथ संघर्ष कर रहे हैं, राइट? और एक रीज़न है अवेयरनेस, कि समय को कैसे बिताया जाए, इस चीज़ की जानकारी नहीं है। अगर आपको सही जानकारी नहीं है तो इस समस्या से जीवन भर आप जूझते रहेंगे। तो क्या आप वो जानकारी लेना चाहते हैं? Yes, awesome. दूसरा प्रॉब्लम कि हमारे लक्ष्य निर्धारित नहीं है, हमें पता ही नहीं है क्या करना है। गुजारा करने वाली स्थिति में है हम। जो हो रहा है वो ठीक, जो हो जाएगा वो ठीक। कोई लक्ष्य निर्धारित नहीं है, क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है, कोई प्लानिंग नहीं है, कोई असिस्टेंस नहीं है, कोई कोच नहीं है, कोई कोई ज्ञान नहीं है। काम देखकर घबरा जाते हैं, बस इतना सारा काम, कोर्स ज्वाइन कर लिया, इतना सारा काम। कुछ लोग तो कोर्स ज्वाइन ही नहीं करते, कोई भी कोर्स, कोई भी प्रोग्राम। अरे पढ़ना पड़ेगा, कैसे पढ़ेंगे, इतनी सारे सब्जेक्ट, इतना सारा काम कैसे करेंगे, पहले ही दिमाग की दही हो जाती है। पर ये सब इतना मुश्किल भी नहीं है ना। सबसे बड़ा रीज़न है टाल मटोल। कल कर लेंगे, अगले हफ्ते कर लेंगे, अरे कर लेंगे ना, क्या दिक्कत है ऐसी? हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, जीवन में कोई बदलाव नहीं आएगा। फेल होने का डर, मैंने इनका कोर्स ज्वाइन कर लिया, मैं नहीं कर पाया, फेल हो जाऊंगा। तो भाई कोशिश करने वालों की संभावना रहती है कि वो कर सकते हैं, पास हो सकते हैं। और अगर आपने कोशिश ही नहीं की तो आप हंड्रेड परसेंट पहले ही फेल हो। डर किस बात का है फिर? अगर आपने काम करना शुरू ही नहीं किया तो आप हंड्रेड परसेंट फेल हैं भाई साहब, फिर आपको पास कोई नहीं कर सकता। बट अगर आपने कोशिश की, आगे बढ़े, कदम बढ़ाया, तो पास होने की संभावना है।
अगर आपने दाखिला ही नहीं है तो फेल ही हो ना, फिर आपकी क्वालिफिकेशन तो उतनी ही रह गई जितनी जानते हो आप, राइट? तो timetable बनाओगे तब तो timetable फॉलो करने के चांसेस बढ़ेंगे। timetable बनाया ही नहीं तो फिर तो फेल ही हो ऑलरेडी। बट इसकी समस्या का समाधान है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो खुशकिस्मत हैं आप, you are भाग्यशाली कि आपको समाधान मिलेगा। आपको timetable बनाना है, अपने टास्क्स को प्रायोरिटाइज करना है, अपने टाइम को इफेक्टिवली मैनेज करना है, राइट? अपने सबसे पहले लक्ष्यों को निर्धारित कीजिए, फिर उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटिए। फॉर एग्जाम्पल, मुझे बहुत बड़ी वेबसाइट बनानी है तो भाई साहब पहले होम पेज बनाओ, फिर कॉन्टैक्ट अस पेज बनाओ, फिर ब्लॉग लिखो एक, फिर रोज़ एक ब्लॉग लिखो। सौ दिन बाद आपकी वेबसाइट पर सौ ब्लॉग हो जाएंगे। सौ दिन बाद आपके यूट्यूब चैनल पर सौ वीडियोस हो जाएंगी। अगर आपने रोज़ दस ग्राहकों को कॉन्टैक्ट किया तो सौ दिन बाद आप एक हज़ार ग्राहकों को कॉन्टैक्ट कर चुके होगे। अब मरे से मरे कौन सी एवरेज लगाओगे, हज़ार में से कितने ग्राहक आपके परमानेंट ग्राहक बन जाएंगे। ऐसे ही रोज़ अगर मैथ पढ़ोगे तो बहुत सारा मैथ आ जाएगा। रोज़ कुछ भी कर लो आप, छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के उस काम को करते जाओगे, काम आसान हो जाएगा। कोई भी मुश्किल चीज़ है उसे तोड़ दो, आसान कर दो, फिर उसे टुकड़ों में करो। तो start by identifying your goals and breaking them down into small achievable tasks. लक्ष्य बहुत बड़ा रखो पर छोटे छोटे टुकड़ों में। कौन सा काम कितने बजे करना है, सुबह मुझे मोटिवेशनल किताब पढ़नी है, सुबह मुझे मोटिवेशनल पॉडकास्ट सुनना है, उसके बाद मुझे एक्सरसाइज करनी है, उसके बाद मुझे नहाना धोना है, उसके बाद मुझे खाना खाना है, उसके बाद मुझे ये करना है, उसके बाद मुझे ऑफिस जाना है, उसके बाद मुझे ये करना है। प्रॉपर सब चीज़ें लिखी हैं और वही करनी है, तो टेंशन है ही नहीं, राइट? timetable के हिसाब से चलोगे तो दिक्कत नहीं आएगी। timetable के बीच में ब्रेक लेना, चाय पीना, ड्रिंक्स पीना, पानी पीना, फल खाना, छोटा छोटा रिफ्रेशमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। पता चला आज तो आपके अंदर एकदम कर्मठता आ गई, आठ घंटे लगातार काम कर रहे हैं, कंप्यूटर में आंखें घुसेड़ के, आंखें भी खराब हो गई, टेंशन में आ गए आप, एंग्जाइटी हो गई, वो नहीं करना। इतने बजे से इतने बजे तक काम करना है, उसके बाद रिलैक्स, कुछ भी हो रिलैक्स, फिर काम करना है, कुछ भी हो जाए तो काम करना है, फिर कुछ भी हो जाए तो टाइम पर रिलैक्स। तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम को सबसे पहले कीजिए। मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं मेरे क्लाइंट्स। जो हाई प्लेइंग क्लाइंट्स हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली।
फिर उसके बाद थोड़े से कम इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स, फिर उसके बाद थोड़े से और कम इंपॉर्टेंट, राइट। फिर स्टूडेंट्स, मेरा जो सुबह का टाइम बीतता है वो हाई पेइंग क्लाइंट्स के साथ बीतता है, हाई पेइंग स्टूडेंट्स के साथ। सुबह उनकी प्रॉब्लम्स का सॉल्व किया जाता है हाई प्रायोरिटी पे, फिर दिन भर और काम होते हैं हल्के फुल्के, फिर शाम को पूरा टाइम स्टूडेंट्स के लिए डेडिकेटेड कर दिया जाता है। तो दिक्कत ही नहीं है। और मैं सुबह भी फ्री रहता हूँ, दोपहर के बाद भी फ्री रहता हूँ और उसके बाद भी फ्री रहता हूँ। और ये वीडियो मैं अपने फ्री टाइम में बना रहा हूँ, ये ना भी बनाता तो कोई दिक्कत नहीं थी, राइट। तो कुछ ऐसे फ्री टाइम भी होते हैं जब आप काम कर सकते हैं। आपको कैलेंडर का इस्तेमाल करना है, गूगल कैलेंडर का सबसे आसान है, फ्री टूल है। आप कोई ऐप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। वैसे गूगल कैलेंडर की ऐप भी आती है, एंड्रॉयड फ़ोन में बिल्कुल फ्री होती है। वो आपको बार बार याद दिलाएगी कि अब ये काम करना है, अब ये काम करना है, अब ये काम करना है। एक आध महीने बाद आप बिल्कुल उस टाइम टेबल के अंदर रम जाओगे, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। समझ रहे हैं आप? तीस दिन में, चालीस दिन में आपकी ऐसी आदत बन जाएगी। सुबह आप पाँच बजे उठते हैं तो डेली पाँच बजे उठेंगे। सुबह अगर नौ बजे उठते हैं तो डेली नौ बजे आँख खुल जाएगी, अलार्म की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्त। तो आपकी बॉडी धीरे धीरे सारी हैबिट्स डेवलप हो जाती हैं, राइट। एक ऐसी उम्मीद रखिए जो की जा सके। जैसे मैं अभी आठ साल से एक्सरसाइज नहीं करता हूँ, बट कल मैं चाहता हूँ कि मैं शाहरुख खान की तरह सिक्स पैक एब्स बन जाए मेरे, और कल मैं बहुत सारी एक्सरसाइज कर डालूँ, तो भाई साहब बहुत सारी मांसपेशी ना टूट जाएंगी, फूट जाएंगी और अगले दस दिन तक मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो स्टेप बाय स्टेप भी काम करना है, ज़्यादा हड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा कुछ करोगे तो खतरे में आ जाओगे। हर चीज़ का सिस्टम है, प्रोसेस है। छत पर चढ़ने का भी सीढ़ी बाई सीढ़ी है, ज़्यादा से ज़्यादा दो सीढ़ी चढ़ सकते हो, तीन सीढ़ी अगर चढ़ने की कोशिश करोगे तो दिक्कत आ जाएगी, राइट। फिर जो टाइम टेबल बनाया है काफ़ी सोच समझ कर फिर उसको फॉलो करो, अपने लिए जिम्मेदार बनो, टाइम टेबल को जिम्मेदारी से निभाओ, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। उसके बीच में अगर कोई फ़ोन आता है तो ना कहना सीखिए। कोई घर में गेस्ट भी आ जाए तो भी ना कहना सीखिए कि मेरी ये काम चल रहा है, मुझे दो घंटे करना है। फ्रीलांसर्स बहुत लोग हैं ना, हम लोग घर से ही काम कर रहे हैं, घर में गेस्ट आ गए तो ये क्लियर होना चाहिए कि मेरा ये दो घंटे काम है, इस दो घंटे में मैं किसी से नहीं मिलूंगा, दो घंटे के बाद मैं ज़रूर मिलूंगा। सॉरी, इमरजेंसीज की बात अलग है, नहीं तो ऐसे तो कोई भी आता रहेगा, चाचा बुआ ताऊ कोई भी आता रहेगा, राइट। तो don't say yes to everything. जितनी भी अननेसेसरी एक्टिविटीज़ है सबके लिए नो कहना सीखिए, नो कहना बहुत ज़रूरी है। और जो छोटे मोटे काम हैं उनको अगर आप किसी को दे सकते हो तो दे दीजिए। जैसे मेरे सोशल मीडिया क्रिएटिव्स होते हैं, मैंने किसी को दे रखे हैं, वो बनाते हैं। पेमेंट मैनेजमेंट का जो काम है उसके लिए एक अकाउंटेंट को काम दे रखा है छोटा सा पर मंथ, वो संभाल लेता है। जीएसटी भरने का काम किसी को दे रखा है। तो ऐसे छोटे मोटे काम हमने फ्रीलांसर्स को दे रखे हैं जिससे हमें टेंशन नहीं होती। तो जो भी काम आपको ज़्यादा कमाने में मदद नहीं करते, ज़्यादा वैल्यू ऐड नहीं करते आपकी लाइफ में, किसी और को दे सकते हो। थोड़ा बहुत पैसा उनको दीजिए, आपके इकोसिस्टम से पैसा बाहर जाएगा, उनकी दुआएं आएंगी, आप और तेज़ी से ग्रो करोगे। So it is very very important to learn to delegate. Delegate करना भी एक कला है, कौन सा काम दूसरे व्यक्ति से करवाना है, इसे आलस नहीं कहते। आप कुछ और हायर लेवल का काम कीजिए, अपने लेवल को और ऊपर उठाइए, राइट। अपनी अपनी केयर के लिए, सेल्फ केयर के लिए टाइम रखिए। सुबह उठ के योगा करना है, एक्सरसाइज करनी है, रनिंग करनी है, मेडिटेशन करना है, बुक्स पढ़नी है, अपना कुछ सीखना है, रिलैक्स करना है, जिससे कहीं ऐसा ना हो बॉडी की बैंड बज जाए, फिर कुछ नहीं कर पाएंगे, राइट। सेलिब्रेट योर अकम्प्लिशमेंट्स। छोटे छोटे भी उपलब्धियां होती हैं, छोटी छोटी। एक ब्लॉग लिख दिया, उपलब्धि है। ऑनलाइन से अगर दस रुपये भी कमाए तो उपलब्धि है। पहला क्लाइंट मिल गया, उपलब्धि है। इंटरव्यू क्रैक हो गया, उपलब्धि है। नया शोरूम खोला है, कुछ ग्राहक आ गए, उपलब्धि है। अरे यार पाँच ही ग्राहक आए, अरे यार सैलरी बहुत कम है, अरे यार सिर्फ सौ ही रुपये कमाए। तो आपको नेगेटिव चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, पॉजिटिव चीज़ों पर ध्यान देना है, खुश रहना है, सेलिब्रेट करना है, पार्टी करनी है। क्योंकि जब आप खुश रहने की आदत डालेंगे तो और ज़्यादा खुश रहेंगे, और जब आप दुखी रहने की आदत डालेंगे तो और ज़्यादा दुखी रहेंगे। बड़ा सिंपल सा फंडा है यार, ये बड़ा सिंपल फंडा है। याद रखिए, कोई भी बड़ा काम करने में टाइम लगता है और timetable बनाने में भी टाइम लगता है। तो अगला एक महीना मैं आपको देता हूं कि timetable आप कल ही बनाएं, इस वीडियो के तुरंत बाद बैठ के बनाएं, एक महीने में उस timetable को सेट करें। एक आप ऐसे नहीं कर सकते कि आज ही बैठ के एक महीने का timetable बना दें। वो timetable बिल्कुल एकदम फ्रेश होगा, उसमें दिक्कतें आएंगी। तो एक महीने की अपने आप को फ्लेक्सिबिलिटी दो कि ये timetable है, अब इसमें एक महीने के दौरान चेंजेस हो सकते हैं, बट एक महीने के बाद जो बन के आएगा परफेक्ट timetable होगा, फिर मैं उसको फॉलो करूँगा। उसके अंदर भी छोटे मोटे बदलाव होते रहेंगे। तो याद रखिए कि फ्लेक्सिबल रहना है अपने आप को, टाइम टाइम पर उसको रिव्यू करना है, एडजस्ट करना है अपने timetable को रेगुलरली, जिससे कि वो और ज़्यादा प्रभावशाली हो सके, right. Identify and eliminate time wasting activities from your schedule. कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जो आपका टाइम वेस्ट करती हैं। नट बोल्ट टाइट कीजिए timetable के, कहाँ मैं पाँच मिनट बचा सकता हूँ, कहाँ मैं ये कर सकता हूँ, मुझे रिलैक्स भी करना है, सेल्फ केयर भी करनी है, काम भी करना है, सब करना है, right. Find a time management method that works best for you. और time management के लिए मैंने आपको बताया गूगल कैलेंडर फ्री का टूल है, कोई और भी बहुत सारे टूल हैं, आप इंटरनेट की दुनिया पर जाके ढूंढ सकते हैं। प्रैक्टिस कीजिए डिसिप्लिन की और कंसिस्टेंसी की, अपने timetable को फॉलो कीजिए। Learn to prioritize and focus, जो वास्तव में ज़रूरी है उसको कीजिए। What truly matters, what truly matters.
सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम को कीजिए। टाइम टेबल बनाकर उसका फॉलो कर कर आप अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएंगे, अपने लक्ष्यों को बहुत आसानी से अचीव कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो मेरी देखने में अच्छी लगी, कुछ चीज़ें समझ में आईं, तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको जो मेरा कोर्स है वो भी समझ में आएगा। अगर आप आज मोटिवेट हुए हैं तो मेरे करियर बिल्डिंग स्कूल में आकर आप रेगुलर मोटिवेट रहेंगे। अगर आप अपनी ज़िंदगी में डिजिटल स्किल सीखना चाहते हैं, कमाई के बहुत सारे साधन तैयार करना चाहते हैं और आपका माइंड ओपन है कुछ सीखने के लिए, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है मेरे डिजिटल अंपायर कोर्स का, जिसके अंदर 20 से ज़्यादा कोर्सेज हैं, जिसकी वैल्यू 2 लाख रुपए से ज़्यादा है, जिसमें हर हफ्ते 2 लाइव क्लासेस होती हैं हमारी लाइफ टाइम मेंबरशिप के साथ। सिर्फ और सिर्फ आपको मिल रहा है 5999 में। मेरा रिक्वेस्ट है आपसे, उसको ज्वाइन कीजिए और अपनी लाइफ को बेटर कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।